या सवाल संध्या का है? नमस्करम सद्गुरू आज हिंदी फिल्मों के एक प्रसिद्ध आक्टर ने खुद अपनी जान ले ली मैं वाकई सक्ते में हूँ इसी तरह रॉबिन विल्यम्स और कई दूसरे बहुत ज़्यादा सफर लोगों ने भी ऐसे कठोर कदम उठाए है एक समाच के रूप में हम कहां गलती कर रहे हैं कि यहां तक की सफर लोग भी इस तरह से अपनी जान ले रहे हैं तो हर दिन, माफ कीजिये, हर साल आठ लाख लोग आत्मात्या कर रहे हैं यह संख्या उससे कई गुना ज्यादा है जितने लोगों की हत्याएं होती हैं और जो युद्ध में मारे जाते हैं कई गुना ज्यादा बात बस इतनी है कि मैं नहीं जानता कि यह एक्टर या एक्टरिस कौन है सुशान सिंग राजपूत वैसे मेरा मतलब मैं बस कुछ ही नामों को जानता हूँ तो मैं नहीं जानता मुझे माफ कीजिये यह जो भी है मेरा मतलब मैं इस इंसान के बारे में कुछ नहीं कहना जाता यह अफसूस की बात है क्योंकि हम उनके जीवन के बारे में कुछ भी नहीं जानते लेकिन ये क्यों हो रहा है कि एक मेरे ख्याल से जब हर साल आठ लाक लोग मर रहे हैं तो मैं इसे एक विशाल घटना कह सकता हूँ इसका मतलब है कि हर 40 सेकेंड पर लगबग हर 40 सेकेंड पर एक इनसान आत्मात्या कर रहा है ये कोई छोटी बात नहीं है तो इसके कई पहलूं है अगर आप क्योंकि लोग अभी अगर वो किसी ऐसे व्यक्ति को खो देते हैं जो नहीं प्रिय है या जिसका वो आधर करते हैं तो अभी वो एक भावक व्स्था में है वे इसे वैसे नहीं देखेंगे जैसे इसे देखना चाहिए लेकिन अगर आप इसे देखने को तयार हैं, बस एक जीवन के रोप में, एक व्यक्ति के रोप में नहीं एक सबसे मूलभूत कारण कि एक व्यक्तिगत इनसान तूट जाता है, जिसका नतीजा आत्मात्य हो सकती है, या जिसका नतीजा डिप्रेशन हो सकता है, या जिसका नतीजा किसी दूसरे किस्म की बीमारी हो सकती है वो कई पहलूंँ पर निर्भर करता है लेकिन मूल रूप से ये तूटना है जीवन नहीं तूटा जीवन का तूटना वो अलग बात है वो काल भैरव का काम है आप उनका काम नहीं करना चाहते आप उनसे आगे जाकर इसे खुट करना चाहते हैं तो इसके साथ करुणा से पेशाना होगा मैं वो बहुत अच्छी तरह जानता हूँ ऐसा नहीं है कि मुझे में कोई करुणा नहीं है ये एक समवेदन शील मामला है लेकिन मैं चाहता हूँ कि आप इसे बस वैसे ही देखें जैसा ये है अगर आप जानना चाहते हैं कि ये क्या है वरना जब कोई आत्महत्या करता है या जब कोई मरता है आप भावुक हो जाते हैं आपको लगता है कि ये दुनिया का अंत है तीन दिनों के बाद आप अपने समाने जीवन में वापस चले जाएंगे, हर चीज चलती रहेगी और आप इस बारे में भूल जाएंगे और एक बार फिर जब कोई मरता है, फिर वही भावनाएं, वही संगर्श, उसी मुकाम पर वापस तो समय आ गया है कि आप इसे बस एक जीवन के रूप में देखें, एक व्यक्ति के रूप में नहीं, खासकर एक ऐसे व्यक्ति के रूप में नहीं, जो आपका करीबी था, या आपको प्रिय था, या जिससे आप प्यार करते थे, इसे उस तरह मत देखिए, बस जीवन की तरह कोई जीवन ऐसा क्यों करता है इसमें कई कई पड़ते हैं एक बुनियादी पहलू ये है कि जीवन का अनुभव सुखद नहीं है क्योंकि अभी हमारे जीवन के अनुभव को किसी और चीज़ का बंदी बना दिया गया है दुनिया में सफलता का बंदी या पैसों का दौलत का रिष्टों का बहुत सी चीज़ों का इतनी सारी चीज़ों का बंदी बना दिया गया है अगर बाजार गिर जाता है तो लोग आत्महत्या कर लेंगे अगर एक लव अफैर टूट जाता है तो कोई आत्महत्या कर लेगा अगर वो अपनी दौलत खो देते हैं तो वो आत्महत्या कर लेंगे क्योंकि जिसे आप इंसान कहते हैं वो दुर्भाग्य से इन सब चीजों का एक कोलाज है मेरा पैसा, मेरा घर, मेरा परिवार, मेरे रिष्टे, मेरी जॉब और मेरा ओहदा, मेरी शोहरत, मेरा नाम, इन सब का कोलाज तो इसका मतलब कोलाज यानि कुछ तुकणों को हलके से साथ में रखा गया है ये किसी भी समय बिखड सकता है अगर उस तस्वीर के एक हिस्से को कोई जला देता है तो ये तूटकर बिखड जाएगा तो मैं जानता हूँ कि कई सारे सावाल उठेंगे थोड़े समय में मैं सभी पहलूँ पर बात नहीं कर पाऊंगा मेरे खयाल से हमने डेथ बुक में इस पर चर्चा की है विस्तार की उस हद तक जहां मैं लोगों को अपना दुश्मन ना बना लूँ हाँ क्योंकि ज्यादतर मानावता जीवन को आँख से आँख मिला कर देखने को तयार नहीं है उन्हें ड्रामा चाहिए तो जिस हद तक इसे एक सारवजनिक मंच पर प्रस्तुत करना संभव है हम उस किताब में उस हद तक और उस से थोड़ा आगे गए है आत्महत्या और इन सारे पहलों के बारे में बहुत सरल शब्दों में कहें तो जीवन है जीवन यानि वो चीजें नहीं जो आपके जीवन में होती है जीवन कोई ड्रामा नहीं है जो आपके आज पास चल रहा है जीवन एक बुन्यादी चीज है जो आपके भीतर घटित हो रही है ये जीवन अपने ही कुछ खास सिध्धान्तों और नियमों के आधार पर चलता है और अब आपके चारों और एक दुनिया है, एक समाज है ये अपने ही सिर्फिरे सिध्धान्तों पर चलता है जो तरल हैं और हर समय बदलते रहते हैं आज अगर आप एक चीज करते हैं तो लोग तालियां बजाएंगे उसी चीज के लिए सौ साल बाद वो आपकी बुराई करेंगे अभी एक आंदोलन चल रहा है ये सभी जातिवादी एक समय पर वो बहुत प्रसिद्ध थे वो महान नेता थे वो महान नेता थे लोगों को लगा ये एक या दो लोग नहीं हैं मैं चाहता हूं कि आप समझें आज इसे इस तरह से बनाया जा रहा है कि एक आदमी जातिवादी था एक इनसान जातिवादी नहीं था पूरा समाज था एक इनसान ने ज्यादा लोगों को मारा ज्यादा लोगों को पकड़ा ज्यादा लोगों को गुलाम बनाया तो वो एक हीरो था इसलिए हमने उसकी मूर्ती लगाई उस समाज में वो एक महान हीरो था इंसान खुश है, वो सोचता है कि मैं एक शांदार आदमी हूँ, उसे रॉबिन हुट कहा जाता है। तो जब लोगों ने जाकर दूसरे देशों से दौलत चुराई, तो उनके देश के लोगों ने तालिया बजाई और कहा कि ये शांदार बात है, वो काफी नहीं था, उनकी दौलत चुराना, तो हम लोगों को भी चुराकर ले आए। लोगों ने कहा, ये बहुत बढ़िया है, ये लोग मुफ्त में काम करेंगे। लोगों ने कहा, ये बढ़िया है, कृपिया समझ ये, वो एक अकेला आदमी नहीं था, एक अकेला गुलामों का व्यापारी, पूरे के पूरे समाज ने गुलामी के फायदों का लाब उठाय इसमें कोई सवाल ही नहीं है, हम उससे बच नहीं सकते, तो उसी तरह से एक समाज में, किसी भी समाज में, ये किसी एक खास इंसान या किसी खास समाज के बारे में कमेंटरी नहीं है, हर समाज में ऐसा कुछ होता है, कुछ बिलकुल असहनिय स्तर पर हैं, दूसरे संभालने ल जब मैं शायद 10-11 साल का था, 11-11 की उम्र तक, मैं, मैं जीवन को इस नजरिये से देखने लगा कि क्या अन्याए है, क्या अन्याए है, मैंने पाया कि मेरे पिता बहुत अन्याई है, मैंने पाया कि मेरी मां बहुत अन्याई है, मैंने पाया कि मेरी बहने और मेरा भाई बहु बहुत अन्याई है, मैंने पाया कि सामाजिक परिस्थती बहुत अन्याई है, मैंने देखा कि वैश्विक परिस्थती बहुत अन्याई है, मुझे हर चीज अन्याई जैसी लगी, जैसे जैसे मैंने हर चीज में अन्याई देखा, धीरे धीरे में गुसा, गुसा, गुसा होता चला गया, कोई अचरज नहीं कि संयोग से आज चे का जन्म दिन है, आह मैं उसके बारे में जाने बिना ही उसमें चला गया तो चे क वेवारा एक बड़ी प्रेणा बन गये मैं हथियार बंद संगर्ष में शामिल होना चाहता हूँ, क्योंकि मैं सारे अन्याई लोगों को मारना चाहता हूँ आप उन सारे लोगों को मारना चाहते हैं, जो दुनिया में अन्याई फैला रही हैं यही सुब्रमन्यम या कार्थिकेय निकिया वो हजारों लोगों की हत्या करते चले गए, जहां भी उन्हें अन्याई अगर आप इस तरीके से चलते हैं, तो आपको पूरी दुनिया की हत्या करनी होगी, क्योंकि हर चीज में थोड़ा बहुत अन्याए है, मैं आश्रम के अंदर भी बहुत से लोग शिकायत कर रहे हैं कि इस जगह पर कितना अन्याए होता है, हाँ, मुझे हर तरह की कमेंटरी मि करती है, कैसे मैं अन्याई हूँ, क्योंकि पर्फेक्ट न्याए जैसी कोई चीज नहीं होती, जो हर किसी को खुश कर दे, ये संभव ही नहीं है, आप चाहे जैसे भी करें, परिवार के अंदर, अगर आपके दो बच्चे हैं, एक बच्चे को महसूस होगा कि उसके प्रती अन्याई हो रहा है, क्योंकि जब आपने आम को काटा, तो एक तुकड़ा दूसरे से बढ़ा था, हाँ, ये ऐसा ही है, तो जब आप एक कोलाज हैं, कोई तुकड़ा गिर जाता है, और कभी-कभी उस तुकड़े के बिना, आप थोड़ा, क्या कहें, रोहेंगे और गाएं बहुत सुन्दर गाना और एक शांदार सीन माना जाता है, हैलो, आप दूसरे लोगों के रोने का आनंद लेते हैं, है न? आप दूसरों के दुखी होने का आनंद लेते हैं, आप फिल्म देखने गए, और वो रोये, और उनका जीवन एक तबाही था, आप भी रोये, और फिर आपने बाहर आकर कहा, कितनी शांदार फिल्म है. नहीं, नहीं, मैं कला के प्रकार पर कोई टिपणी नहीं कर रहा, लेकिन मैं कह रहा हूँ, कि आप दूसरों के दुखका आनंद लेते हैं, जब तक कि वो आपको नहीं चूता. अगर वही चीज़ें आपके साथ होती हैं, तो आप रोते हैं, मगर अब आंसूं में वाकी कड़वाहट है. अब आंसूं में तेजाब है, वो आपको जलाता है. वरना ये सब एक अच्छी चीज है. तो मैं आपसे ये इसलिए कह रहा हूँ, क्योंकि सद्गुरु जब एक युवा आदमी ने आत्मात्या कर ली है, क्या आपको इतना निर्मम होना चाहिए? इसलिए मैंने आपसे कहा, मैं इस व्यक्ति के बारे में बात नहीं कर रहा हूँ. या किसी भी एक व्यक्ति के बारे में, जीवन को वैसे देखिए, जैसा वो है. जीवन चल रहा है, अपने ही एक सिध्धान्त और एक नियम के साथ. अब आपने एक समाज बनाया है, जो बहुत सी चीजों का एक कोलाज है. कोई नहीं जानता कि आखिर ये है क्या. अब आप इस पूरे समाज को लेते हैं, और उसे अपने मन में च्छाप लेते हैं. तो आपके पास एक मन है, जो बिल्कुल समाज के जैसा है. मगर ये समाज की सटीक पर च्छाएं भी नहीं है. समाज की आपकी अपनी विक्रितियां. देखिए, आप समाज के बिना नहीं जी सकते. मगर समाज में आपके दुख के लिए बहुत सी चीज़ें हैं. जब वो आपके खिलाफ काम करता है, तो आप दुखी होते हैं. जब वो आपके पक्ष में काम करता है, तो आप उसका मज़ा लेते हैं, ये चल रहा है तो आपके पास एक मन है, विचार और भावनात्मक धाचा है और आपके पास एक जीवन है, ये कुछ हैसा है इशायो केंद्र में सभी बैल गाडियों में हम सिर्फ एक बैल लगाते हैं अगर आपको पता ना हो, तो ये तमिल नाडू में एक नई चीज है सिर्फ करनाटक में एक बैल वाली बैल गाडियां होती है तमिल नाडू में एक बैल वाली कोई बैल गाडी नहीं होती, हमेशा दो बैल होते हैं यहां तक की छोटी बैल गाड़ी में भी दो बैल होते हैं इसके बारे में कोई सांस्कृतिक आस्था या समझ है तो मैंने कहा कि एक ही बैल होना चाहिए हमारे लोगों ने कहा नहीं सद्गुरू एक बैल नहीं खीच पाएगा मैंने कहा कोई बात नहीं बॉल बियरिंग लगाओ, चाहे जो भी करो, उसे आसान बनाओ, मगर बैल एक ही होगा अब, जो जीवन आप हैं, और जो मन आप हैं, वो दो बैलों की तरह हैं, जो एक बैल गाड़ी में जुते हैं दोनों बैलों को एक ही दिशा में रखने के लिए, आपको एक कुशल राइवर होना होगा अगर एक इधर जाता है, एक उधर जाता है, तो आपकी गड़ी तूट जाएगी शायद वो बिलकुल अलग दिशा में न जाएं, वो थोड़ा इधर उधर खीच रहे हैं फिर आप थोड़े डिप्रेस हैं, संघर्ष कर रहे हैं और दुखी हैं लेकिन अगर वो वाकई दो अलग अलग दिशाओं में जाते हैं, तो आप तूट जाएंगे हर कोई नहीं तूटेगा, दुरभाग्य से आठ लाख लोग हर साल, मैं नहीं जानता, वो कहते हैं कि दो लाख से अधिक लोग 20 से 29 साल की उम्र के बीच होते हैं अपने जीवन के सबसे अच्छे समय में वो उसे खत्म कर रहे हैं तो उनका संघर्ष क्या है? शायद किसी को कोई ठीक ना हो सकने वाली बिमारी हो, बहुत ज्यादा दर्धनाक तो वो उसे खत्म करना चाहते हैं, हम उन्हें माफ कर देंगे कोई और आर्थिक जंजट में है हम उन्हें माफ नहीं करते कोई और असफल प्रेम संबंध हम उन्हें माफ नहीं कर सकते कोई और परिक्षा में फेल हो गया उन्हें बिल्कुल भी माफ नहीं कर सकते इस तरह बहुत से कारण है ये उनका मजाख उड़ाने के लिए नहीं है बात बस इतनी है कि आपके अंदर बस इतना हो रहा है कि आपके मन में एक छवी है कि जीवन क्या है और आपके पास एक जीवन है जब आपकी छवी उस जीवन से मेल नहीं खाती जो आप है ये जीवन जो आप है ये उस जीवन से अलग नहीं है जो मैं हूँ यह उस जीवन से अलग नहीं है जो कोई भी दूसरा व्यक्ती है लेकिन आपका मन ऐसा बन गया है कि वो जीवन को नहीं दिखाता वो जीवन की सेवा नहीं करता वो सोचता है कि वो अपने आप में एक जीवन है आप मानने लगते हैं कि आपकी विचार प्रक्रियाएं और भावनाएं अपने आप में एक जीवन है आपकी सामाजिक परिस्थितियां अपने आप में एक जीवन है अब एक बैल इधर खीच रहा है एक बैल सीधा जाने की कोशिश कर रहा है दूसरा बैल उधर खीच रहा है हम नहीं जानते कि रसियां कितनी मजबूत हैं वो कितनी देर थाम पाएंगी अगर गाड़ी तूटती नहीं फिर भी ये एक दुख भरा सफर है देखे, आपको अपना जीवन खत्म करने की जरूरत नहीं है क्योंकि काल भैरव आप उनकी कुशलता पर सवाल नहीं उठा सकते उन्होंने एक भी इंसान को बिना मरा नहीं छोड़ा है कभी असफल नहीं हुए, है ना? कुछ लोग लंबी उम्र जीए इसकार्थी ये नहीं है कि वो मौत से बच गए उन्होंने लंबा जीवन जिया, बस उनका मन और उनका जीवन दोनों बैल साथ में दोड़े या शायद वो इतने समझदार थे कि उन्होंने उसे एक ही बैल बना दिया सिर्फ उनका जीवन दोड़ा मन सिर्फ एक छोटी सी घटना थी मेरी तरह सिर में कुछ भी नहीं है तो कोई समस्या नहीं लोग पूछते हैं सद्गुरू क्या आप कभी गुस्सा होंगे क्या आप डिप्रेस होंगे क्या भताश होंगे वो कहा होता है वो चीजें कहा होती है मुझे नहीं पता कि वो कहा होती है क्योंकि वो चीजें जिस जगह पर होती हैं, वो आम तोर पर मेरे अंदर नहीं होती कभी कभार जब मैं ऐसे बैठता हूँ, मुझे मन की जरूरत होती है तो मैं उसे वापस ले आता हूँ वरना उसका अस्तित्व नहीं है क्या, क्या मेरी छोटी उंगली हताश है? हताशा छोटी उंगली में नहीं हो सकती हताशा आपके पैरों में नहीं हो सकती हताशा आपके गुटनों में नहीं हो सकती हताशा सिर्फ एक जगह होती है वो जगह उस जगह से छुटकारा पाने के लिए बहुत काम करना पड़ता है तो अभी करने के लिए सबसे अच्छी चीज ये होगी कि दोनों बैल इतने अनुशासित हों कि वो साथ में चलें आप ये कुशिश न करें कि जीवन मन के साथ चले ऐसी कोई चीज नहीं होती वो अपने आप चलता है, वो आपका भी नहीं है उसे आप नहीं चला रहे, वो चल रहा है ये सृष्टी है आपका काम है दूसरे बैल को सही दिशा में रखना जो पूरी तरह से आपका बैल है आप समझ रहें हैं ना? ये पूरी तरह से आपका बैल है, आपने इसे बनाया है आपने जिस बैल को बनाया है उसे इस बैल के साथ चलना चाहिए आपके बैल को इस बैल की परच्छाई होना चाहिए आपका बैल परच्छाई खड़ी हो गई है और अपनी ही बकवास कर रही है साफ है कि समस्या होगी तो ये इस पर बहुत सारी प्रतिक्रियां आएंगी क्योंकि ये लाइव चल रहा है लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ ये बस इतना ही है जीवन मौजूद है और ये स्वभाग्य की बात है कि विकास की प्रक्रिया के साथ हमारे पास इतनी जटिल मानसिक या सेरेब्रल गतिविधी है आपने बस ये नहीं सीखा कि उस बैल की सवारी कैसे कर दी है बस आप उसे दुख कह सकते हैं, आप उसे निराशा कह सकते हैं, आप उसे डिप्रेशन कह सकते हैं सभी डिप्रेशन क्लब मेरे पीछे पड़े हुए हैं पिछले दो तीन सालों से क्योंकि मैंने ऐसा कुछ कहा था, मैं एक बार फिर कह रहा हूँ ये उनका अपमान करने के लिए नहीं है ऐसा नहीं है कि मुझे उनसे कोई हमदर्दी नहीं है ऐसा इसलिए है क्योंकि उसके पर एक रास्ता है जब उसके पर एक रास्ता है अगर आप उसे नहीं खोचते तो ये बहुत दुर्भाग्य पूर्ण है नहीं सद्गुरू, क्या ये स्वभाविक नहीं है कि जीवन में उतार और चड़ाव और उतार और चड़ाव हूँ लोग तुरंथ ही अपने दुख के इर्दगिर्द फिलोसफी बना लेते हैं नहीं, ये स्वभाविक है, पहले दो दिन मैं खुश था, अब पिछले एक हफ़तों से मैं दुखी हूँ, ये स्वभाविक है आखिरकार जब हमारी शादी हुई थी, तब हम बहुत खुश थे, पिछले पंदरा सालों से हम दुखी हैं, कोई बात नहीं मैं कह रहा हूँ कि लोग अपने दुख के इर्दगिर्थ फिलोसफी बुन रहे हैं, कोई फिलोसफी बुनने की जरूरत नहीं है, अपने दुख, या अपनी खुशी, या अपने प्यार के आस-पास क्योंकि ये सब ही वो चीजें हैं, जो आप अपने विचारों और अपनी भावनाओं में पैदा करते हैं, किसी फिलोसफी की कोई जरूरत नहीं है, किसी भी प्रकार की फिलोसफी, व्याख्या, या धर्म की कोई जरूरत नहीं है, या भगवान आपसे प्यार करते हैं, या अगर आपकी गाड़ी में दो बैल लगे हैं तो दोनों बैलों का मकसद एक ही होना चाहिए जैसे ही दोनों बैलों के इरादे अलग होंगे फिर देखें मैं चाहता हूँ कि आप समझें ये जीवन ये जीवन जो आप हैं ये अमीर बनने की नहीं सोच रहा है ये मशहूर होने की नहीं सोच रहा है ये इसके और उसके बारे में ये ये वो पाने के बारे में नहीं सोच रहा है हाँ ये चाहता है कि शरीर को अच्छा पोशन मिले बस वो एक मूलभूच जरूरत है अगर शरीर का मंच अच्छे से पोशित है तो जीवन रुकेगा, अगर नहीं तो वो चला जाएगा लेकिन वो उसकी मांग भी नहीं करता ये हम तै करते हैं कि इसे चलते रहना चाहिए लेकिन जीवन सिर्फ एक उत्साह पूर्ण और उलासित रूप में घड़ित होना चाहता है जितना संभव हो सके उतने उत्साह से, जितना संभव हो सके उतने उलास से अब आपको देखना चाहिए, शायद आपने ना देखा हो इन दिनों वो ज्यादा नहीं मिलते क्योंकि सब कुछ ट्रैक्टर, ट्रक और ऐसी चीजें हो गई है वरना इन कच्चे रास्तों में ऐसे कच्चे रास्ते हैं जो जो नीचे धस जाते हैं धर्ती की सतह से 10-20 फुट नीचे धस जाते हैं और वो बिलकुल ऐसे होते हैं आप देखेंगे कि बैल गाड़ी चलाने वाला गाड़ी वान कैसे वो दोनों बैलों को साथ रखने के लिए संगर्ष करता है क्योंकि जब जमीन संतल नहीं होती तो बैल थोड़े उलजन में पड़ जाते हैं एक इधर जाना चाहता है, एक उधर जाना चाहता है एक अपने आराम के मुताबिक चल रहा है, दूसरा अपना आराम खोजने की कुशिश कर रहा है क्योंकि जमीन ही वैसी है और एक बेल पर बहुत अधिक बोज है तो वो उसे दूसरे पर डालने की कुशिश करता है अब वो नियंतरण रखने में संघर्ष करता है वो कितना कुशल है इसी से ये तै होगा कि वो कितनी सफलता से उस जंजट से बाहर निकलेगा तो आम तोर पर एक या दो बहुत कुशल गाड़िवान होते हैं जब मुश्किल परिस्थतियां आती है तो वो अपनी गाड़ी उस सोर रख देंगे वापस जाएंगे और एक एक गाड़ी ले जाएंगे वही गाड़िवान, क्योंकि वो साफ तौर पर जानते हैं कि कठेन इलाकों में बैलों को सम्हालने में हर किसी की एक जैसी क्षमता नहीं होती समतल जमीन पर हर कोई गाड़ी चला लेता है समतल जमीन पर चाहे वो खींचतान कर रहे हूँ तब भी आपको पता नहीं चलता क्योंकि गाड़ी सीधी जा रही है यही वजह है कि वो देश्य और गतिविधी जो आत्म रुपांदरन की दिशा में होती है वो एक इंसान के जीवन में सबसे महत्वपूर्ण गतिविधी है इस संस्कृती में हमेशा से आध्यात्मिक प्रक्रिया को जीवन का सबसे महत्वपूर्ण और सबसे ऊंचा आयाम माना गया सिर्फ इसलिए क्योंकि उसका एक पहलू हकीकत है दूसरा पहलू मानसिक हकीकत है यहां तक कि दोनों के बीच अंतर करने के लिए भी थोड़ा काम करना पड़ता है वरना आप सोच रहे हैं कि जिस बैल को आपने बनाया है वो अपने आप में एक हकीकत है जिस बैल को आप बनाते हैं, खास कर जिस बैल को आपने बनाया है, उसे पूरी तरह से आपके नियंतरण में होना चाहिए, है न? स्रिष्ठी का बैल पूरी तरह से हमारे नियंतरण में नहीं है, उसे हम काल भेरव पर छोड़ देंगे मगर जिस बैल को मैंने बनाया है उसे पूरी तरह मेरे नियंदरण में होना चाहिए मगर अभी वही बैल बेकाबू हो रहा है तो ये कितने रूपों में प्रकट होगा आज इंसान कितने अलग-अलग तरह के दुख जेलते हैं ये इन सब ही अलग-अलग रूपों में प्रकट होगा दुख इस हद तक बढ़ सकता है कि आप जिस मूलभूत कारण से यहां हैं वो ये है कि आपका जन्म हुआ है और आप जिन्दा हैं तो मूलभूत चीज का ही कोई महत्वन नहीं रह जाता कि आपका अपना परचाई वाला बैल एक परचाई असली चीज से अधिक महत्वपून बन जाती है बस यही हुआ है आप इसे दुख कह सकते हैं आप इसे हताशा कह सकते हैं आप इसे डिप्रेशन कह सकते हैं आप इसे आत्महत्या कह सकते हैं मगर मुख्य रूप से परच्छाई असली चीज़ से अधिक महत्वपूर्ण बन गई है तो यह युवक जो भी था यह बहुत दुरभागे पूर्ण है मगर आठ लाग से अधिक लोग हर साल अपने साथ हैसा कर रही है हम बहुत गर्व नहीं कर सकते कि हमने एक महान समाज या सभ्यता बनाई है अगर वास्तव में हमने एक महान सभ्यता बनाई है तो हर तरह के लोग, हर तरह के मजबूत, कमजोर, समर्थ, असमर्थ, हर किसी को कहीं न कहीं जगह मिलनी चाहिए हर किसी को कम से कम पता होना चाहिए कि अपने सीमित स्थान के भीतर शान्त और खुश कैसे रहना है ये सभ्यता है अभी सभ्यता का हमारा विचार पिछले एक हजार साल से ये रहा है कि कैसे दूसरे लोगों को मौत के घाट उतारा जाए उनकी चीजें छीन ली जाएं और कहना कि हम सभ्यता है जब सभ्यता का आपका विचार ऐसा होता है तो आंतरीक रूप से कई कई चीजें चलती रहेंगी क्योंकि आपने उस कोलाज में निवेश किया है जिसे आपने बनाया है इस हद तक कि मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि हमारे पास एक समाजिक धाचा नहीं होना चाहिए या किसी भी समय पर समाज एक परफ्रेक्ट कोलाज होगा नहीं, ये कभी नहीं होगा बात बस इतनी हैं कि आप अपने गुबबारे को फुला सकते हैं आपका बैल, आप उसे जितना चाहे उतना बड़ा बना सकते हैं लेकिन जब आप नहीं चाहते तो आपको इसे सुलाने में सक्षम होना चाहिए जब आप जो बनाते हैं, आप सोचने लगते हैं कि ये हकीकत है, ये असली है जब आप मानसिक प्रक्रिया को असलियत समझने की गलती करते हैं तो दुर्भाग्य से दुख अटल है इस पल शायद आप मैं कभी नहीं समझ पाया एक बच्चे के रूप में मैंने हमेशा सुना मैं on top of the world महसूस कर रहा हूँ मैं सोचता था क्या वो उत्तरी दुरूव पर है ये top of the world क्या है उनका मतलब ये है कि अगर आप सभी इंसानों को एक धेर में डाल देते हैं तो वो उन सब के उपर है यही उनका मतलब है उनका मतलब उत्तरी दुरूव नहीं है इसे समझने में मुझे कुछ समय लगा जब भी लोगों ने कहा मैं on top of the world हूँ मैंने कलपना की कि शयद वो उत्तरी दुरूव पर नाच रहे हैं क्योंकि बहुत कम उम्र से ही मैं भूगोल का शौकीन था तो मुझे थोड़ी देर से समझ आया कि ये लोग कलपना कर रहे हैं कि हर दूसरा इंसान उनसे नीचे है वही top of the world है जब ये आपका सपना है तो दुख अटल है ये ये बहुत साफ होना चाहिए कि ये मैं जो कह रहा हूँ वो किसी एक व्यक्ति के बारे में कमेंटरी नहीं है ये आपके अस्तित्व की प्रकृती है अगर आप इसके साथ समझोता कर लेते हैं तो आपको पता होगा कि इसे कैसे मैनेज किया जाए न केवल इसे मैनेज करना इसे अपने लिए एक अभूतपूर्व संभावना में कैसे बदलें या हर दिन दो बैलों के साथ संघर्ष करते हुए चीकते चिलाते हुए चलें आपको बैल गाड़ी चालकों को देखना चाहिए कि वो कैसे बैलों के साथ गाली का लोच करते हैं क्योंकि वो वो अलग अलग दिशाओं में जा रही हैं बुरे शब्द और गंदगी सब कुछ वो बैलों को गालियां देते रहते हैं मुझे यकीन है कि बैलों को वो गंदगी नहीं समझाती जो आप बाहर निकाल रही हैं लेकिन आप उतनी ही कड़वाहट महसूस कर रही हैं आज आप समाज में देख रहे हैं गाली गलोच केवल एक खास समय पर नहीं होती कि कुछ समय के लिए कभी आपने नियंतरन खो दिया और गाली दी रोज की बाचीत ही गाली है यह ऐसा होता जा रहा है यह साफ तौर पर बैरोमीटर की तरह है यह दिखा रहा है कि आपके अंदर किस तरका अंतर है सिर्फ गाली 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 यह दुनिया भर में हो रहा है कुछ लोग यह सोचकर इसे अपना रहे होंगे कि यह फैशन है लेकिन मूल रूप से आपको यह समझना होगा कि आपके भीतर इस तरकी अप्रियता है कि आपसे कुछ भी शानदार नहीं निकल सकता यह संभव ही नहीं है केवल गालिया ही है तो आपको समझना होगा कि जब यह इस दिशा में आगे बढ़ रहा है तो यह आठ लाग की संख्या शायद बढ़ती जाए बहुत सारे लोग यह सोचने लगेंगे कि जीवन जीने लायक नहीं है क्योंकि उन्होंने जीवन को छुआ ही नहीं है वो अपनी ही बकवास में खोई हुए है उनकी मानसिक हकीकत पूरी तरह से जीवन प्रक्रिया पर हावी हो गई है वो अस्तत्वगत प्रक्रिया जिसे हम जीवन कहते हैं जीवन आपका किया काम नहीं है आपने इसे नहीं बनाया ये एक विशाल घटना है अगर आप इस विशाल घटना का एक हैसा होते जैसे आकाश गंगाएं हैं जैसे हवा है, जैसे पानी है उनकी खुद की कोई दिमागी का तिविधी नहीं है कोई व्यक्ति का तनुभाव नहीं है तो आप भी ठीक होते हवा में तैर रहे होते अस्तित्वन ने आपको एक व्यक्तिकत अनुभाव दिया हाला कि आप कुछ भी नहीं है इस ब्रह्मार्ण में आप वास्तों में कुछ भी नहीं है कुछ भी नहीं, एक कण इसने आपको एक व्यक्तिकत अनुभव दिया है आप यहां बैठ सकते हैं और खुद को एक अलग इकाई के रूप में अनुभव कर सकते हैं इस इसके लिए शब्ध ही नहीं है इसके लिए शब्ध ही नहीं है कि यह सुक्ष्मकण आप वो भी नहीं है इस तरह के कण के लिए एक व्यक्तिका तनुभव है और अभी चुँकि आपने इस व्यक्तिका तनुभव को बहुत गंभीरता से ले लिया है और आप इसका बहुत दुरुपयोग कर रहे हैं आपका दुख, आपकी निराशा, आपका डिप्रेशन, दुर्भाग्य से आत्महत्या ये भी इसका एक नतीजा है लेकिन बहुत से लोग कहीं ज्यादा दुख के साथ जी रहे हैं उन लोगों के मुकाबले जिन्होंने असल में आत्महत्या कर ली लेकिन वो जिन्दा रहना जारी रखते हैं क्योंकि एक बैल बहुत मजबूत है, वो हार नहीं मान रहा है हाँ किसी कारण से जीवन उड़ जाएं, बहुत मजबूत हैं, वो हार नहीं मानेंगी ये आठ लाक लोग ऐसे हैं, जो सफल हो गए आठ लाक लोगों के लिए, मुझे यकीन है, कि कम से कम तीन गुना, या चार गुना, या पांच गुना लोग ऐसे होंगे मुझे असली संख्या नहीं पता, जिन्होंने आत्महत्या की कोशिश की असफल केस भी हैं, बहुत बड़ी संख्या में तो ऐसा इसलिए, क्योंकि जीवन मजबूत था और उसने हार नहीं मानी हाला कि मन वहाँ जाना चाहता था, लेकिन जीवन मजबूत था आपके विचार और भावनाएं वहाँ जाना चाहते थे, लेकिन जीवन मजबूत था और वो कायम रहा, तो जीवन कब खत्म होना चाहिए, ये जीवन तै करेगा लेकिन जिन भी कारणों से उन्होंने आत्महत्या की एक बार जीवन चला गया, चाहे बेमारी से या एक्सिडेंट, कुद्रती मौत, आत्महत्या, इससे फर्क नहीं पड़ता की कैसे एक बार कोई जीवन चला गया, तो हमें बस सिर जुकाना चाहिए, क्योंकि ये उस जीवन का निर्णा है, जिस भी कारण से जब वो जीवित हों, तो हम सब कुछ करते हैं ताकि ऐसा ना हो एक बार जीवन चला गया, तो आपको बस सिर जुकाना चाहिए, क्योंकि ये अस्तित्व है, जिसकी उपर आपकी कोई शक्ती नहीं है आपके पास इस पर सवारी करने की शक्ती है, आपके पास इसे नियंतरित करने की या इसे निर्देशित करने की शक्ती नहीं है आपके वल जीवन की सवारी का आनंद ले सकते हैं, तो एक बार कोई जीवन चला गया, वो चाहे जो भी हो, जो भी कारण रहा हो उन्होंने जिन भी कारणों से आत्महत्या की वो आपको गंभीर या मुर्खता पून लग सकते हैं इसे फर्क नहीं पड़ता की क्यों लेकिन एक बार जीवन ने जाना चुन लिया आप से जुकाईए और उसका सम्मान कीजिए अगला दर्शन आने वाले रविवार के दिन होगा जो 21 जून का दिन है ये अंतरराश्ट्री ये योग दिवस है तो शायद हम सिर्फ बात न करें हम आपको जुकने और मुरने के लिए भी कहेंगे नहीं तो ये अंतरराश्ट्री योग दिवस है और इस साल सोशल डिस्टेंसिंग के साथ ये उतना नहीं होगा जितना ये होता लेकिन हमें इसे जारी रखना होगा हम अलग-अलग देशों में कई चीज़ें कर रहे हैं और फॉरें मिशन्स कई देशों में इंडियन फॉरें मिशन्स हमारे साथ कुछ चीज़ें कर रहे हैं सबसे बढ़कर दुनिया को ये याद दिलाना जरूरी है एक कारण की क्यों हमको इस वायरस से इटना डर लग रहा है वो ये है कि दुनिया में परियाप्त योग नहीं है अगर वो होता तो एक बात तो ये है कि हमारे सिस्टम कहीं ज्यादा तयार होते ये एक बात है दूसरी चीज़ ये है अगर वो कहते हैं 14 दिनों के लिए social distance तो वो जरा भी समस्या नहीं होती अगर हर कोई किसी न किसी तरह का योग कर रहा होता अगर किसी ने दुनिया में घोषण की होती कि 14 दिनों का social distance हर किसी ने वो distance बरकरार रखा होता और 14 दिनों में वाइरस खत्म हो गया होता चुंकि परियाप्त योग मौजूद नहीं है वाइरस मज़े कर रहा है तो अंतरराश्ट्र ये योग दिवस अगला रविवार 21 जून हम फिर मिलेंगे स्पनीता रविवस बहाँ अओने करें पांचे परियाई योग छेए तिक बूवस परियाइ देगे आप शे पाल मौजकि ज़कि नहीं हो बहाँ तराम बहाँ परियाए तो इंवस कर दो कर दो कर दो कर दो जह कर दो कर दो को झाल कर दो पाल को कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो